एक ही question है, NDA 2, 2000 बाई, set A का question number 84, question करा है, what is limit x approach is 0, x upon under root 1 minus cos 4x, जब भी modulus हो, under root हो, थोड़ा सा संभल जाईएगा, थोड़ा सा करगेगा, हो सकता है, वैसे cases में limit exist ना करें, यह ज्यादा chances रहते हैं, अब आप इसको क्या करो, cos 2x के terms में कर लो, लिमिट x approach is 0, x upon under root 1 minus cos square 2x, ठीक है, plus sin square 2x, ठीक है, यह finally क्या हो जागा, x upon under root, यह कितना हो जागा, 2 sin square 2x, 2 sin square 2x, ठीक है, अब under root हटाएंगे, तो mod में आ जाएगा, x by root 2, mod of sin 2x, ठीक है, और इसको अगर हम limit x approaches, 0 लगाएं, ठीक है, अब आप देखो, जब x 0 plus पे लोगें, तो यह पूरा plus आ जाएगा, ठीक है, ऐसा करते हैं, 2 से उपर नीचे डिवाइड करते हैं, 2 यह 2 root 2, अगर हम limit x approaches, 0 plus लें, तो यह देखो, यह positive आएगा, और sin 2x upon 2x, 1 बन जाएगा, तो finally, यह क्या बन जाएगा, 0 plus पे, 1 by 2 root 2 देदेगा हमें, आप x approaches 0 minus लेने, limit x approaches 0 minus, यह modulus हट जाएगा, निगेटिव में आएगा, और फिर sin 2x upon 2x, 1 देदेगा, लेकिन minus आ रखा है अल्रेडी, तो minus 1 by 2 root 2, दोनों value आप देखो, बराबर नहीं है, इसलिए limit does not exist होगा, तो correct option को होगा, d होगा, तो इस कदर इसे solve करना था,